श्री राधे, हर हर महादेव। आप सभी को पता है आ गई है कल पाप मोचनी एकादशी, चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रमुख एकादशी में से एक है। इस एकादशी के दिन यदि हम व्रत करते हैं और जो उपाय करते हैं, इससे हमारे समस्त पापों का नाश होता है। एकादशी का दिन बहुत ही विशेष दिन है। यह खास वीडियो आपके लिए है। यदि आपके पूरे परिवार की इच्छा पूरी नहीं हो रही, परिवार में लोग अक्सर उदास रहते हैं, दुखी रहते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है। जी हाँ, पूज्य गुरु जी की कथा सुनकर बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझाने का प्रयास करूँगी। और इससे होगा क्या, यदि इन उपायों को आप भली प्रकार से करेंगे तो आपका पूरा परिवार खुश होगा। इस वीडियो में हम आपको चार बहुत ही सुंदर उपाय बताने जा रहे हैं। बहुत ही छोटे-छोटे से उपाय हैं जिन्हें आप एकादशी के दिन यदि करते हैं तो भोलेनाथ से आप जो मांगेंगे वो भोलेनाथ और भगवान विष्णु आपको प्रदान करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एकादशी 5 अप्रैल दिन शुक्रवार को पड़ रही है और शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी का दिन होता है, जो कि धन धान्य से हमें परिपूर्ण करती हैं। तो माता लक्ष्मी के विशेष आशीर्वाद के लिए आप शुक्रवार के दिन यह उपाय अवश्य करिए। आपको करना क्या है, सर्वप्रथम आपको तांबे का पात्र लेना है और उसमें घर से जल भरकर भगवान भोलेनाथ के शिव मंदिर जाना है। उत्तर दिशा में मुख कर कर जो हम घर से तांबे के पात्र में जल लेकर गए हैं, वह जल हमें महामृत्युंजय मंत्र का जप करते हुए धीरे-धीरे समर्पित करना है भोलेनाथ के शिवलिंग पर। पर याद रहे, आपको पूरा जल नहीं समर्पित करना, थोड़ा सा जल बचा लेना है और उस जल को लेकर जाना है बिल्व वृक्ष के नीचे और वहाँ पर उस जल को माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए, शिव शक्ति का ध्यान करते हुए वह जल समर्पित कर लेना है और उस जल के कुछ बूंदें अपने नेत्रों पर, मस्तक पर और कंठ पर ध्यान भगवान भोलेनाथ का करते हुए लगा लेना है। माता लक्ष्मी आपके घर में श्री हरि के साथ निवास करेंगी, धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी। इसके पश्चात बढ़ते हैं अपने दूसरे और अत्यंत विशेष उपाय की ओर। इसमें आपको करना क्या है? जी हाँ, इसमें आपको करना यह है कि यदि आपके घर में किसी भी नदी का जल है, गंगा जल है, नर्मदा नदी का जल है, यमुना जी का जल है, तो बस आपको वह जल अपने पात्र में लेना है, भोलेनाथ के मंदिर जाना है और भगवान भोलेनाथ को हरिओम तत्सत कहते हुए यह जल समर्पित कर देना है।
नदियों के जल से जब हम भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करते हैं तो हमें न जाने कितने पुण्य फल प्राप्त होते हैं और भोलेनाथ हमारी मनोकामनाएं पूर्ण करके हमें प्रसन्नचित रखते हैं। इसी के साथ यदि आप एकादशी के दिन किसी भी नदी में स्नान के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। यदि आपके पास लोटा ना हो तो हाथों से ही भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग को आचमन प्रदान करें। अपनी मनोकामना कहते हुए भगवान भोलेनाथ आपके सभी दुख दूर करेंगे और आपकी मनोकामनाएं शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण करेंगे। बारी आती है हमारे तीसरे उपाय की। इस उपाय में आपको करना क्या है? जी हाँ, एकादशी के दिन यदि हमें अपने पितरों से आशीर्वाद लेना है तो हमें तांबे के पात्र में जल लेना है और उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल देना है। जी हाँ, गुड़ नहीं हो तो आप शक्कर डाल दें, चीनी डाल दें, मतलब मीठा पानी लेकर भोलेनाथ के शिवलिंग के पास जाना है और शिवलिंग पर यह जल समर्पित करते हुए आपको गुरुजी की कथा के अनुसार भी आपको याद आएगा कि तीन बार स्वधा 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 बोलना है। यदि हम एकादशी के दिन यह उपाय करते हैं तो हमारे पितृ हमें प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हैं। तीसरे उपाय के पश्चात बढ़ते हैं अपने चतुर्थ उपाय और अंतिम उपाय की ओर। यह उपाय है हमारी बीमारी को दूर करने के लिए। इसमें आपको करना क्या है, आपको लेना है एक बेल का फल। सीजन में तो आपको बहुत मिल जाएगा, यदि नहीं मिले तो आप किराने की दुकान पे सूखा फल ले लें। इस फल के गूदे को आपको तांबे के पात्र में जल में डाल लेना है। उसके बाद इस गूदे को भगवान अवधूतेश्वर का ध्यान करते हुए धीरे धीरे भोलेनाथ के शिवलिंग पर समर्पित करना है। इससे होगा क्या, आपकी बीमारियों का अंत होगा। भगवान अवधूतेश्वर का स्मरण करते हुए भगवान अवधूतेश्वर हमारे सभी बीमारियों का अंत करते हैं। यदि आज की वीडियो के यह उपाय आपको पसंद आए हों तो अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री राधे, हर हर महादेव।